नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की आंसर की के बारे में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आपको CRPF HCM की आंसर की चेक करनी है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको CRPF HCM की आंसर की चेक करनी है। तो आपको बता दें, आंसर की चेक करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है Education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है Education India live dot com. Google में यह सर्च करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर जो सबसे ऊपर वेबसाइट आपको देखने को मिल रही है, इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। जैसे ही यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आप देख पाएंगे CRPF HCM Answer Key 2023। आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे CRPF HCM Answer Key 2023 direct link. आपको क्या करना है, आपको इस डायरेक्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी यूजर आईडी फिल कर देनी है और उसके बाद पासवर्ड फिल कर देने हैं। यूजर आईडी और पासवर्ड दोनों ही आपको ईमेल पर देखने को मिल जाएंगे। दोनों ही जानकारियां फिल करने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप फोर्थ नंबर पर ऑप्शन देख सकते हैं कैंडिडेट रिस्पॉन्स। आपको क्या करना है, आपको कैंडिडेट रिस्पॉन्स पर क्लिक कर देना है। कैंडिडेट रिस्पॉन्स पर क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं to download your question paper for CRPF head constable ministerial 22 to 24 February 2023। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो क्लिक here है, यहाँ पर हियर लिखा हुआ है, इस हियर पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप हियर पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपकी डिटेल है वो ऊपर आपको देखने को मिलेगी। इसके साथ जब यहाँ पर नीचे आएंगे तो आप सवाल देख पाएंगे। जैसा कि पहले सवाल का जवाब इस कैंडिडेट द्वारा जो सिलेक्ट किया गया था वो था डी और सही जवाब भी था यहाँ पर डी, तो ऐसे में इन्हें यहाँ पर नंबर मिल जाएंगे। वही दूसरे सवाल के अंदर भी इन्होंने बिल्कुल सही जवाब दिया है, लेकिन आप तीसरे सवाल के अंदर देख सकते हैं इन्होंने चूज किया था ऑप्शन ए, लेकिन सही जवाब था बी, तो ऐसे में इन्हें यहाँ पर नंबर नहीं मिलने वाले हैं। तो कुछ इस प्रकार से आप अपनी आंसर की चेक कर सकते हैं। ये थी पूरी जानकारी CRPF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की आंसर की को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।